Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज के इस वीडियो में डिजाइनर sabyasachi blouse ki cutting और सिलाई आपके साथ शेयर करूंगी। ये स्लीवलेस ब्लाउज बनेगा और पीछे से बैकलेस रहेगा। इस समय फ्रेंड्स भी गले का जो है ट्रेंड चल रहा है, तो हम लोग भी इसी को बनाएंगे और बहुत ही आसान तरीके से बनाएंगे। चलिए शुरू करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने अस्तर को डबल फोल्ड करके बैक पार्ट की मार्किंग कर ली है। अस्तर हमने छोटा वाला लिया, सिर्फ सामने और बैक के पल्ले में ही अस्तर लगाना है। स्लीवलेस ब्लाउज बनेगा। ब्लाउज की लेंथ हमारी तेरह इंच तैयार है, हमने चौदह इंच लिया है। और इस ब्लाउज का जो डिज़ाइन रहेगा फ्रेंड्स, में हम पट्टी लगाएंगे दो इंच की बांधने वाला फीता, तो गला ज़्यादा डीप रहेगा इसलिए हमने शोल्डर पाँच इंच लिया है। आर्म होल सवा पाँच इंच लेना है। जब भी हम स्लीवलेस बनाते हैं आर्म होल थोड़ा कम लेते हैं, वैसे आप साढ़े पाँच इंच ले सकते हैं अगर आपको बाजू लगाना है। चेस्ट की मार्किंग हमने साढ़े आठ इंच पे की है, दो इंच का मार्जिन रखा है। कमर फ्रंट सात इंच हमने ली है, एक इंच टक्स का और दो इंच मार्जिन का। इस तरह से करके हमने बैक पार्ट की मार्किंग कंप्लीट कर ली है। अब हम यहाँ पे आपको आर्म होल क्लियर करेंगे फ्रेंड। जब आपका शोल्डर कम हो, गला डीप हो, तो आपको आर्म होल को, आर्म होल की लाइन को इस तरीके से हाफ करना होता है। हाफ करने के बाद फ्रेंड्स हाफ इंच हमने बाहर की साइड लेना होता है इस तरीके से। फिर हम एक लाइन इस तरीके से मार्क करते हैं तो हमारा आर्म होल एकदम परफेक्ट आता है फ्रेंड्स। जब भी गला डीप हो तो आपको इस तरीके से करना है। अब देखिए शोल्डर पट्टी जो है बहुत पतली रखने वाले हैं, तो डेढ़ इंच हमारी तैयार पट्टी रहेगी। हाफ इंच हमने मार्जिन का लेके दो इंच पट्टी को कट करना है। तो अब जो हमारा गला बच रहा है वो तीन इंच का बच रहा है, तो तीन इंच गले की चौड़ाई रखेंगे। नीचे से दो इंच का हम इसमें फीता लगाएंगे, तो हाफ इंच सिलाई का मार्जिन लेके ढाई इंच पे मार्क लगा लेना है और तीन इंच इस तरीके से मार्क करके एक बॉक्स बना लेंगे गले का। इस तरह से हमारा, हमारे गले की जो लंबाई हो साढ़े ग्यारह इंच आ गई है, देख सकते हैं फ्रेंड्स आप। अभी हम क्या करेंगे, देखिए हम इस पे गला मार्क, मार्क करेंगे। तो गले का जो डिज़ाइन है फ्रेंड्स, देखिए पहले हमने आठ इंच पे यहाँ पे नाप करके एक मार्क लगा लेना है। स्वीट हार्ट शेप देंगे गले में, आप अपने अकॉर्डिंग कोई सा भी शेप दे सकते हैं। देखिए इस तरीके से हमने शेप देना है, बहुत ही प्यारा लुक आता है इस तरीके शेप में। तो यहाँ पे हमने गले को मार्क कर लिया friends. Shoulder half inch down करेंगे, गले की साइड डीप नेक का ब्लाउज इसलिए तैयार पे कट लगा लेंगे। इस तरीके से हमारा बैक पार्ट जो है कंप्लीट हो गया है। और अब हम सामने का पल्ला मार्क करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने अस्तर का फोल्डेड साइड अपनी ओर रखा है, आगे से हमारा पार्ट बंद रहेगा। और सबसे पहले हम डेढ़ इंच की लंबाई एक्स्ट्रा लेंगे। इस, इसमें हम बेल्ट कट करने वाले हैं, इसलिए हमने डेढ़ इंच एक्स्ट्रा लिया है। टक्स के लिए यहाँ पे दो इंच लेंगे और आर्म होल के पास एक इंच लेंगे। इस तरीके से हमने इतना कपड़ा एक्स्ट्रा लेके बैक पार्ट की तरह मार्क कर लेना है। जैसा बैक पार्ट है उस तरह से मार्क करना है, बस हमें इतना चेंजेस करना है। अभी आपने देखा फ्रेंड्स, I hope कि आपको क्लियर हो रहा हो। बाकी जैसा हमारा बैक पार्ट है उस तरह से हमने इसे कट कर लेना है, ये देखिए। और अभी देखिए हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, ये देखिए मैंने पहले कट लगा लेना है। जितना हमारा बैक का गला उतना फ्रंट में भी रखना है।
और यहाँ पे देखिए हमने आर्म होल की गोलाई दे दी, एक इंच आर्म होल के पास, कमर के पास दो इंच और एक इंच तुम्हारे बैक पार्ट का टक्स रहेगा, वो सिलाई का मार्जिन हो जाएगा और डेढ़ इंच हमने लंबाई का एक्स्ट्रा लिया है, तो इतना हमने इसमें एक्स्ट्रा लिया हुआ है। अब देखिए हम पाँच इंच सोल कंधा और सवा पाँच इंच आर्म होल को लेके मार्क कर लेंगे। हम गहराई इसमें नहीं देंगे फ्रेंड्स, स्लीवलेस ब्लाउज में गहराई नहीं देते हैं। अगर आप देना चाहते हैं, बाजू लगाना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं, पर हमने नहीं देना है। जब आप बाजू नहीं लगा रहे हैं फ्रेंड्स तो गहराई दे देंगे तो आपकी जो आर्म्स हैं यहाँ के ज़्यादा दिखेंगे, इसलिए हमें गहराई नहीं देनी है। अब इसके बाद हमने बेल्ट की पट्टी कट कर देनी है। तो बेल्ट की जो चौड़ाई लंबाई है हम दो इंच तैयार रखेंगे, तो इसके लिए हमने तीन इंच पे एक मार्क लगा लेना है। देखिए तीन इंच हम यहाँ पे भी नापेंगे और सीधी लाइन मार्क कर लेंगे। तीन इंच कट कर रहे हैं फ्रेंड्स, हाफ इंच नीचे सिलाई के लिए रहेगा, हाफ इंच ऊपर, तो हमारा दो इंच तैयार आएगा। अब यहाँ पे एक इंच ऊपर लेंगे और साढ़े तीन इंच इस तरीके से लेके देखिए हमने बेल्ट का शेप दे देना है। और अभी हम बेल्ट को देखिए यहाँ से कट कर लेते हैं। यहाँ पे फ्रेंड्स हम आपको बहुत ही आसान तरीके से ब्लाउज कट करना बताने वाले हैं। अगर आपको समझ में आ रहा है तो ठीक है, नहीं तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। अभी देखिए अब हम कमर को नाप लेंगे अपने बेल्ट पे। तो ये फ्रेंड्स फोल्डेड पार्ट है, यहाँ पे हमने हुकाई का नहीं लेना है। कमर हमारी अट्ठाईस है, उसका चौथाई सात इंच लेंगे और दो इंच मार्जिन का ले लेंगे। इसके बाद जो कपड़ा एक्स्ट्रा आ रहा है उसे कट करके निकाल देंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो ये कपड़ा हमने जो टक्स के लिए लिया था इसकी वजह से एक्स्ट्रा आया है, उसे हम अलग कर देते हैं। बेल्ट हमारी परफेक्ट हो गई है। अब देखिए गले की चौड़ाई हमारी तीन इंच है, लंबाई हम पूरे में मार्क करेंगे। थोड़ा सा डीप गला बनेगा। sabyasachi लुक का ब्लाउज है फ्रेंड्स, इसमें गला थोड़ा डीप ही रहता है। इस तरीके से हमने देखिए भी गले का शेप देना है, तो बहुत ही परफेक्ट शेप आता है। आप चाहे फ्रेंड्स इस तरीके से भी शेप दे सकते हैं। ये देखिए तो इसका लुक जो है ना उतना अच्छा नहीं आता है, इसलिए आपको थोड़ा सा इस तरीके के शेप में गले को बना लेना है। ये वाला शेप बहुत ही परफेक्ट रहता है, तो आपको अगर ये वाला अच्छा लगता है तो आप ये वाला भी बना सकते हैं। अब देखिए टक्स पॉइंट लेंगे फ्रेंड्स। टक्स पॉइंट हम यहाँ पे लेंगे साढ़े नौ इंच, साढ़े आठ चेस्ट है तो उसमें हमें एक इंच प्लस करके साढ़े नौ इंच लेना है। अगर आपका आठ होता तो आप नौ इंच लेते, जितना भी आपका चेस्ट होता है उसमें आपको एक इंच प्लस करके टक्स पॉइंट लेना होता है। टक्स की चौड़ाई हम यहाँ पे लेंगे साढ़े तीन इंच, ये देखिए, और यहाँ नीचे फ्रेंड्स लेंगे तीन इंच, हाफ इंच कम लेंगे यहाँ पे, और इसे इस तरीके से हम मार्क करेंगे। और अब देखिए यहाँ पे जो हमने एक्स्ट्रा कपड़ा लिया टक्स के लिए, देखिए इसे हम नापेंगे। ये देखिए जितना यहाँ पे हमने एक्स्ट्रा लिया है वही एक्स्ट्रा हम यहाँ पे मार्क करेंगे इस तरीके से। ये देखिए तो हमारी टक्स बन जाएगी। एकदम आसान तरीका है, बहुत ही परफेक्ट शेप आता है फ्रेंड्स। अब देखिए हमने प्रिंसेस कट का शेप देने के लिए क्या करना है, यहाँ से हम इसको आर्म होल के पास लाके मिला देंगे, जहाँ पे आर्म होल की गोलाई है। ये देखिए यहाँ पे हमारा प्रिंसेस कट का शेप एकदम परफेक्ट बन गया है। अब यहाँ पे भी हम टक्स लगाते हैं फ्रेंड्स। ये टक्स जब आप स्लीवलेस का ब्लाउज बना रहे हैं बिल्कुल भी ना भूलें, इससे फिटिंग परफेक्ट आती है, झोल बिल्कुल नहीं आता है फ्रेंड्स। ये टक्स आप ज़रूर लगाएं यहाँ वाली।
तो यहाँ पे देखिए हमने हाफ इंच की टक्स मार्क कर ली है। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पे जो एक्स्ट्रा लिया हुआ है, इस जब इसको ज्वाइंट करेंगे उसमें चला जाएगा, इसलिए आपको लेना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे हमने गले को भी कट कर लेना, हाफ इंच की पट्टी ऊपर छोड़ देंगे, इससे सिलाई करने में आसानी रहेगी। तो देख सकते हैं हमने बैक और फ्रंट की कटिंग कर ली है फ्रेंड। अब सेम इसी तरह से हमने कपड़े पे रख के इसे कट कर लेना है, थोड़ा कपड़ा एक्स्ट्रा लेते हुए। कपड़े पर भी हमने कटिंग कंप्लीट कर ली है। तो फ्रेंड्स, जितना आपका ब्लाउज का पीस होता है पूरा पीस इस ब्लाउज में लग जाता है, क्योंकि जो स्लीव में हम कपड़ा लगाते हैं उसी कपड़े को हम फीते में यूज करेंगे। ये देखिए ये वाला कपड़ा, और फीता कैसे कट करेंगे फ्रेंड्स हम सिलाई करते समय देखेंगे। तो इतना कपड़ा हमने फीते में यूज करना है, और अगर आप स्लीव भी कटिंग करना चाहते हैं तो आपको थोड़ा सा कपड़ा ज़्यादा लेना होगा। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स, हमने फ्रंट पार्ट के लिए जो गले का पार्ट है वो वाला पार्ट ले लिया है। कपड़े को हमने उल्टी साइड से रखा है, उसके ऊपर अस्तर वाले पार्ट को रख के चारों तरफ से कच्ची सिलाई से अटैच कर लेंगे और जो एक्स्ट्रा कपड़ा रहेगा उसे कट कर देंगे। यहाँ पे फ्रेंड्स आप चाहे तो गले पे पेस्टिंग पेपर भी लगा सकते हैं, पर हम क्या करेंगे कि पट्टी पलटेंगे फ्रेंड्स। पलटी पलटने के बाद हमने लेस लगानी है, तब भी फिनिशिंग अच्छी आ जाती है। अगर आप लेस नहीं लगाना चाहते हैं तो आप पेस्टिंग पेपर इस टाइप के कपड़े में ज़रूर लगाएँ। जैसे हम पट्टी लगा रहे हैं उस तरह से आपको पेस्टिंग पेपर कट करके अस्तर पर चिपका लेना है और फिर गले पे बैठा लेना है। बहुत ही आसान है फ्रेंड्स, कोई दिक्कत नहीं होगी। पर हम यहाँ पे आपको पट्टी लगाना बताएंगे। तो यहाँ पे हमने देखिए कपड़े को अस्तर के साथ बैठा लिया है। अब हम पट्टी कट करेंगे। तो पट्टी जो कट करेंगे फ्रेंड्स, यहाँ पे देखिए ये कपड़ा हमने लिया हुआ है, इसमें से और ये भी पट्टी कट करेंगे। जब भी आप गले पे पट्टी लगाएं आपको पट्टी इसी तरह से कट करके लगानी है फ्रेंड्स, और ये भी पट्टी परफेक्ट बैठती है। आप कभी भी भूल कर भी सीधी पट्टी मत लगाइएगा। तो कपड़ा हमारा कम था इसलिए हमने जॉइंट लगा के देखिए इस तरीके से पट्टी को कट किया है। तो हमारी जो है दो पट्टी हमारे गले के लिए बहुत है। आप देख सकते हैं कि इस तरीके से हमने पट्टी को डबल फोल्ड किया है और गले पे रख के फ्रेंड्स हमने सिलाई कर लेनी है एक पैर का मार्जिन लेते हुए इस तरीके से। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स हमने ऊपर से एक सिलाई और चला देनी है ताकि पट्टी जब हम पलटें तो अच्छे से पलटा जाए। अब हमने इसके इसे देखिए इस तरह से फोल्ड कर देना है, यानी पलट देना है। इसके ऊपर से हम कच्ची सिलाई लगा लेंगे। बाद में इस सिलाई को हम तुरपाई करके खोल देंगे फ्रेंड्स। चाहे तो आप इसे ऐसे ही रहने दें, इसमें हमने लेस लगानी है। ये देखिए तो बहुत ही फिनिशिंग के साथ पट्टी से भी गला बैठ जाता है। इस साइड भी हमने इस तरह से पट्टी लगा लेनी है। अब हम इस पर लेस लगा लेंगे। तो सिलाई का वीडियो थोड़ा स्पीड में करेंगे फ्रेंड, क्योंकि वीडियो बहुत ही ज़्यादा लंबा हो जाएगा अगर हम इसे डिटेल में बताने बैठेंगे। बस इतना तो आप अच्छी तरह से समझ पा रहे होंगे फ्रेंड्स। उम्मीद करती हूँ कि आप समझ पा रहे हो। अगर नहीं समझ पाए तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसी तरीके से देखिए हमने गले में लेस लगा लेनी है और लेस पर सिलाई को डबल कर लेंगे। दोनों साइड लेस लगा के हमने कंप्लीट कर लेनी है।
ये देखिए इस तरीके से। और अब देखिए यहाँ पे थोड़ा सा कॉर्नर को एक दूसरे के ऊपर रखते हुए ज्वाइंट कर लेंगे। तो ये वाला पार्ट हमारा कंप्लीट हो गया है फ्रेंड्स। अब हम क्या करेंगे, प्रिंसेस कट का पार्ट लेंगे, दोनों को हम अस्तर और कपड़े के साथ बैठा लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने दोनों को आमने सामने रख लिया है। इसके ऊपर अस्तर को रखेंगे, कपड़े को हमने उल्टी साइड से रखा है और चारों तरफ से कच्ची सिलाई से इसे अटैच कर लेंगे। एक्स्ट्रा कपड़े को कट करेंगे। अब हम देखिए फ्रेंड्स इसमें ज्वाइंट करेंगे इसको। तो आप इसे हमेशा ना इस नीचे की साइड से ज्वाइंट करें तो एकदम परफेक्ट आएगा। आ, अगर थोड़ा बहुत बढ़ता भी है तो आप उसे आर्म होल के शेप में कट कर सकते हैं। तो देखिए हमें इस तरीके से सिल लेना है। वैसे फ्रेंड बढ़ता नहीं है, आप दोनों को एक सामान रख के सिलाई करेंगे, एक भी पार्ट को खींचना नहीं है आपको, तो आपका दोनों पार्ट जो है ना एकदम परफेक्ट बैठ जाता है, कोई दिक्कत नहीं होती है। ये देखिए सिलाई को हम डबल कर लेंगे। इसी तरीके से दूसरा हम जो है कटोरी ज्वाइंट करेंगे। ये देखिए बहुत ही परफेक्ट तरीके से ज्वाइंट हो चुका है फ्रेंड्स। इसे भी ज्वाइंट कर लेते हैं इस तरीके से। ये देखिए फ्रेंड्स इस तरीके से हमारा पार्ट जो है एकदम बराबर से आया, दोनों कटोरी अच्छे से ज्वाइंट हो चुकी है। और अब देखिए फ्रेंड्स हम क्या करेंगे, आप चाहे तो यहाँ पे देखिए गले के पास पट्टी लगा सकते हैं, अगर आपको गला डीप दिख रहा है तो हम अभी पट्टी नहीं लगा रहे हैं फ्रेंड्स, अगर बड़ा लगेगा तो हम पट्टी लगा लेंगे बाद में। और अब देखिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमें बेल्ट बैठाना है तो बेल्ट को भी हम अस्तर और कपड़े के साथ पहले अटैच करेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने बेल्ट को सीधी साइड से रखा है, उसके ऊपर हमने अस्तर वाले कपड़े को रखना है। इसके बाद नीचे से फ्रेंड्स हम हाफ इंच के मार्जिन पे सिलाई करेंगे। यहाँ पे हम इसको पलटने वाले हैं। आप चाहे फ्रेंड्स तो अलग से पट्टी लगा के पलट सकते हैं, कपड़ा थोड़ा सा हल्का है तो इससे फिनिशिंग अच्छी आ जाएगी। पर फ्रेंड्स हम यहाँ पे इसे पलट कर लगाएंगे। ये अगर आप बिगनर होंगे तो भी आप इसे आसानी से इस तरीके से बना पाएंगे, क्योंकि बिगनर लोग थोड़ा सा कॉर्नर बनाने में उनको दिक्कत होती है। तो आपको जैसा सही लगे फ्रेंड्स आप इसे यूज कर सकते हैं। हम क्या करेंगे, पलट करके इसको बैठाएंगे। तो इस तरीके से हमने नीचे से देखिए सिल लिया है। अभी देखिए इसको हम इस तरीके से रखेंगे और ऊपर की साइड जो शेप है उस शेप में इसकी सिलाई करेंगे एक पैर के मार्जिन पे, देख सकते हैं आप। और जैसा बेल्ट का शेप है ना इसी तरह से हमने इसकी सिलाई करनी है एक पैर का मार्जिन लेते हुए, ये देखिए। और इसके बाद हम क्या करेंगे, इसे हम जहाँ पे हमारा कॉर्नर है थोड़ा सा कट लगा लेंगे और फिर यहाँ से देखिए हाथ डाल के इस तरीके से इसे पलट लेंगे, देख सकते हैं फ्रेंड्स।
ये देखिए तो ये अच्छे से पलटा जाता है। ये देखिए यहाँ से। इसके बाद इसका जो कोना है उसे अच्छे से निकालेंगे। ऊपर से आप प्रेस भी लगा सकते हैं या फिर आप सिलाई लगा लें, बस अच्छे से बैठना चाहिए। ये देखिए इस तरीके से हम सिलाई लगा रहे हैं। ये सिलाई आप कच्ची सिलाई लगाएं, बाद में से आप खोल सकते हैं। ये देखिए इस तरीके से। और अभी हमने क्या करना है, अगर हमें इधर उधर कपड़ा एक्स्ट्रा दिख रहा है उसे कट कर लेंगे। अब हम इसे इस पर बैठाएंगे। तो अभी आप देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको गले पे पट्टी लगानी है तो अभी भी आप लगा सकते हैं, आप चाहे जब लगा लें कोई दिक्कत नहीं है। और इसको देखिए सेंटर से मिलाते हुए हम पकड़ेंगे तो हमारा बेल्ट एकदम बराबर से आ रहा है। और फिर इसको हम इस तरीके से ज्वाइंट कर लेंगे। इस तरीके से ज्वाइंट करने में आसानी रहती है और जो इसका नोक है ना, वो नोक भी बहुत ही परफेक्ट तरीके से बैठ के आता है। आप चाहे तो इसे यहाँ से सिल के पलट भी सकते हैं, पर हमने देखिए इस तरीके से बैठा लेना है। जो तरीका आपको सही लगे आप कर सकते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स कितनी फिनिशिंग के साथ हमारा पार्ट बनके कंप्लीट हुआ है। ये देखिए तो हमारा फ्रंट का पार्ट बनके कंप्लीट हो चुका है। और यहाँ पे पट्टी लगानी हो तो आप अभी भी लगा सकते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स हमें क्या करना है, बैक पार्ट को इस तरह से डबल फोल्ड करके रखेंगे और फ्रंट का को भी देखिए डबल फोल्ड कर लेते हैं और दोनों पार्ट को हम एक दूसरे के ऊपर रख के नापेंगे फ्रेंड्स। छोटा बड़ा होगा तो उसे कट कर लेंगे ताकि फिटिंग लगाने में कोई दिक्कत ना आए। तो यहाँ पे देखिए इतना कपड़ा हमारा एक्स्ट्रा आ रहा है, इसे हम कट करेंगे। जब हम प्रिंसेस कट का जॉइंट लगाते हैं तो जॉइंट लगाने पे कपड़ा थोड़ा सा ऊपर जाता है, इसीलिए देखिए इतना छोटा पड़ा है। अब हमने इसको कट कर लिया और हमारा बैक पार्ट और फ्रंट दोनों बराबर हो गया है। अब देखिए फ्रेंड्स दोनों को नीचे से इस तरीके से बराबर करते हुए ये देखिए शोल्डर को जॉइंट करेंगे तो हमारी जब हम फिटिंग लगाएंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो पहले हम सीधी साइड से देखिए किनारे पे शोल्डर की सिलाई लगा रहे हैं ताकि जब हम उलट करके उल्टी साइड से लगाएं सिलाई तो हमारी फिनिशिंग अच्छी दिखे। ये देखिए फ्रेंड्स तो किनारे की सिलाई हमने लगा ली है। अब इसको उल्टा उल्टी साइड से करेंगे और अब की बार हम हाफ इंच के मार्जिन पे सिलाई लगाएंगे। तो जो हमने लेस लगाई है दोनों का देखिए मार्क मिला लेना है ताकि ऊपर नीचे ना दिखे, नहीं तो अच्छा नहीं लगेगा। दोनों शोल्डर को हमने इस तरीके से ज्वाइंट कर लेना है। इसके बाद क्या करेंगे फ्रेंड्स कि हम जो शोल्डर की सिलाई आपको दिख रही है ये वाली, यहाँ पे आप सिलाई लगा दें तो वो ये अच्छे से बैठ जाएगी। ये देखिए इस तरीके से।
और अब हमें क्या करना है, अगर शोल्डर पे एक्स्ट्रा कपड़ा दिख रहा है शोल्डर पट्टी पे तो आप उसे कट कर दें। इसके बाद आर्म होल पे हमने इस तरीके से पट्टी लगा लेनी है, क्योंकि ये स्लीवलेस का ब्लाउज है इसलिए हम यहाँ पे पट्टी लगाएंगे। तो हमने पट्टी को और ये भी कट किया है, इसे डबल फोल्ड करके इस तरीके से हम आर्म होल पे सिल लेंगे। जैसे हमने गले पे लगाई थी पट्टी, सेम उसी तरह से हमने आर्म होल पर भी पट्टी लगा लेनी है फ्रेंड्स, इस तरीके से। ये देखिए दोनों साइड हम इसी तरीके से पट्टी लगा लेंगे। पट्टी को थोड़ा लूज करके सिलना है, ज़्यादा खींचना नहीं है। अब हम क्या करेंगे फ्रेंड्स, देखिए पट्टी के ऊपर से एक सिलाई लगाएंगे। इससे क्या होगा, जब हम पट्टी को पलटेंगे ना तो एकदम फिनिशिंग के साथ पट्टी पलटा जाएगी। ये देखिए इस तरीके से। और अब हम इसको अच्छे से पलट देंगे। पलटने के बाद फ्रेंड्स इसके ऊपर हम एक कच्ची सिलाई लगा देंगे। अगर आप यहाँ पर भी लेस लगाना चाहें तो लेस लगा सकते हैं, जैसे आपने गले पे लगाया हुआ है। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, इसी तरीके से कच्ची सिलाई से पट्टी को कंप्लीट कर लेना है। अब हम इस पे लगाएंगे फिटिंग। दोनों साइड हमने इसी तरह से पट्टी लगा के कंप्लीट कर लेना है। ये देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ पलटी पट्टी लग चुकी है। अब देखिए फ्रेंड्स, फिटिंग लगाने के लिए क्या करेंगे, फ्रंट पार्ट का हम सेंटर लेंगे। ये देखिए सामने का पल्ला जो है इसमें बीच में हम निशान लगाएंगे और इस निशान पे बैक का पार्ट इस तरीके से रखते हुए ये देखिए इस तरीके से रखना है। और ये देखिए फ्रेंड्स, फिनिशिंग के लिए हम इसे पहले नापेंगे। नाप के पहले यहाँ पे हम पिन लगा लेते हैं, तो हम जब हम फिटिंग लगाएंगे तो फिर जो है बहुत ही आसानी से फिटिंग लग जाएगी। ये देखिए इसे हमने बराबर कर लिया, यहाँ पे पिन लगा लिया। अब देखिए शोल्डर का जॉइंट बराबर करते हुए आर्म होल को भी बराबर करेंगे, क्योंकि हमने आर्म होल पे गहराई नहीं दी है तो हमारा फ्रंट और बैक का आर्म होल दोनों बराबर से आएगा। इसके बाद देखिए हमने इस तरीके से सिलाई चला लेनी है। थोड़ा सा कपड़ा एक्स्ट्रा रहा है उसे हम कट कर देंगे। इसी तरीके से फ्रेंड दूसरी साइड भी हमें करना है। ये देखिए इस तरीके से ये फ्रंट का सेंटर है और बैक का देखिए सेंटर हमने इस तरीके से मिलाना है। यहाँ पे पिन लगा लेंगे ताकि कपड़ा खिसके ना। शोल्डर का जॉइंट मिलाएंगे। ये देखिए इस तरीके से आर्म होल को अच्छे से परफेक्ट तरीके से मिला लेंगे और फिर किनारे पर सिलाई लगाएंगे। ये देखिए इस तरीके से फ्रेंड्स, आप I hope कि आपको समझ में आ रहा हो। स्लीवलेस का ब्लाउज है फ्रेंड, थोड़ा सा अच्छे से अगर फिटिंग रहेगी तो परफेक्ट दिखेगा और फिनिशिंग इतनी अच्छी दिखती है, इसकी फिटिंग इतनी अच्छी आती है फ्रेंड्स, आप एक बार ट्राई करके देखिएगा। अब इसे हम उल्टा करेंगे, उल्टी साइड से किनारे की सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। और अब हम इस पर फिटिंग लगाएंगे फ्रेंड्स।
फिटिंग लगाने के लिए क्या करना है, देखिए सेंटर से हम, ये देखिए जो सेंटर का हमने मार्क लगाया हुआ है, यहीं से हम कमर नापेंगे। तो कमर हमारी सात इंच है, चेस्ट फ्रेंड्स हमारे साढ़े आठ इंच है। तो यहाँ पे देखिए हमने मार्क लगा लिया है, फिटिंग की सिलाई लगा लेंगे दो तीन। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स कितनी फिनिशिंग के साथ हमारा पार्ट कंप्लीट हो गया है। और फिर इसे देखिए हम सीधा करके अच्छे से सेट कर लेंगे। देखिए कितनी फिनिशिंग के साथ सारा पार्ट बैठ गया है फ्रेंड्स। आर्म होल की पट्टी भी अच्छे से बैठ गई है, आर्म होल भी बहुत ही अच्छा बना हुआ है। गले का शेप भी आप देख सकते हैं। और ये रहा इसका फ्रंट का पार्ट, देखिए कितनी अच्छी फिनिशिंग आई फ्रेंड। और अगर आपको गला बड़ा दिख रहा है तो आप यहाँ पे इस तरीके से पट्टी लगा सकते हैं फ्रेंड्स। अभी हमने नहीं लगाई है, अगर हमें ज़रूरत पड़ेगी तो हम बाद में भी लगा सकते हैं इसमें पट्टी को। और अब हम आपको नाप के दिखाएंगे फ्रेंड्स। देखिए एकदम परफेक्ट तरीके से हमारा चेस्ट आया हुआ है। हमने साढ़े आठ इंच पे कट किया था, यानी सत्रह इंच हमारी चेस्ट है। और सात इंच पे हमने कमर कट करी थी तो चौदह इंच देखिए कमर आ रही है। तो ब्लाउज एकदम परफेक्ट तरीके से तैयार हुआ है। I hope friends कि आपको आज की वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो। अगर वीडियो अच्छा लगा हो, आपने कुछ सीखा हो फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो को शेयर भी करिएगा फ्रेंड्स। Thank you.